सो गाइस आज की इस वीडियो में जानेंगे Make और Get का क्या यूज है, साथ ही साथ Get और Make के बीच क्या अंतर है ये भी जानते हैं। Make और Get आपके Causative Verbs होते हैं जिसका यूज काफी इंग्लिश स्पीकिंग में किया जाता है। आप समझते हैं इसका क्या यूज किया जाता है, कैसे किया जाता है और इसका क्या फॉर्मूला होता है और इसको कौन सी चीजें डिफरेंट करता है, तो वो हम समझते हैं। चलिए समझते हैं Use of make। Make का यूज समझते हैं। Make का मतलब होता है कि कोई काम करवाना। इसका यूज आप तभी करते हैं जब कोई काम किसी से करवाना हो, इस सेंस में समझते हैं। और Make, अगर आप Make का यूज करते हैं, इसका क्या फॉर्मूला होता है जिससे कि सेंटेंस इजिली बनाया जा सकता है। तो सेंटेंस बनाने के लिए आपका फॉर्मूला होगा सबसे पहले सब्जेक्ट, इसके बाद आप लगाएंगे Make या फिर मेक्स, सिंगुलर के लिए मेक्स और प्लुरल के लिए Make लगाएंगे। और पास्ट टेंस अगर आप यूज करें तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म के रूप में Make का तो मेड लगाइए। इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट होगा और यहाँ पर वो ऑब्जेक्ट लिखा जाएगा जिससे काम आप करवाएंगे। जैसे मैं तुम्हें हंसाता हूँ, तो यहाँ पर जिससे काम करवा रहा है उसको लिखा जाएगा। जैसे तुम्हें, मैं तुम्हें हंसाता हूँ, तो यहाँ पर यू आपका लिखा जाएगा ऑब्जेक्ट के रूप में। इसके बाद यहाँ पर आपका जो वर्ब होगा वो लिखा जाएगा, फिर आपका उस वर्ब का जो ऑब्जेक्ट होगा वो लिखा जाएगा। एग्जाम्पल देखिए, जैसे वो मुझे हंसाता है तो सेंटेंस हो जाएगा ही मेक्स मी। मी आपका क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा कि हंसाने का जो काम है किसको किया जा रहा है, तो मुझे किया जा रहा है, तो यहाँ पर मी हो जाएगा और लाफ यहाँ पर आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा जाएगा। मैं रवि से किताब पढ़वाता हूँ, सेंटेंस बनेगा I make Ravi read a book. I make Ravi, जिससे काम करवा रहे हैं उस ऑब्जेक्ट को आप लिखेंगे, चाहे वो नाउन रहे या प्रोनाउन रहे। प्रोनाउन रहेगा तो प्रोनाउन को ऑब्जेक्टिव कैसे यूज किया जाएगा, इस बातों को ध्यान में रखना है। इस बार से अमन हम लोगों से काम करवाते हैं तो सेंटेंस होगा अमन मेक्स अस वर्क। यहाँ पर जो वर्क लिखा हुआ है ये आपका first form of the verb है। इस पर से आपको समझना है कि Aman makes us work, us यहाँ पर हम लोगों के लिए लिखा गया है, वी का ऑब्जेक्टिव केस होता है अस। इसी बार से प्रिया उसे दौड़ाती है, प्रिया मेक्स हिम रन। लड़का है हिम लिख दिए, अगर लड़की रहती तो आप यहाँ पर हर लिखते, Priya makes her run. Run means होता है दौड़ना, लेकिन दौड़ाना देखिएगा इसे आप बोलते हैं हंसना, तो हंसना के लिए आप लिख देते हैं सीधा लाफ, लेकिन जब आपको बोलना हंसाना, हंसाना के लिए आप बोलते हैं मेक लाफ। इस बातों को आपको समझना है कि मेक लाफ मीन्स हंसाना। दौड़ना का रन होता है, दौड़ाना का मेक रन होता है। इस पर से आपको समझना है।
और अगर कोई ऑब्जेक्ट लिखना हो तो Make रन या Make लाफ, इसके बीच में ही ऑब्जेक्ट देना है। सोहन अमन से अपना घर साफ करवाता है, सेंटेंस होगा Sohan makes Aman clean his house. समझे, यहाँ पर Sohan makes him, Sohan makes Aman, यहाँ पर अमन क्या है, अमन यह क्या, क्या है, अमन यहाँ पर काम करने वाला है। काम को कर कौन रहा है, अमन कर रहा है। यहाँ पर क्या काम कर रहा है, क्लीन करने का काम कर रहा है, और क्या कर रहा है तो उसका घर कर रहा है। इससे बात से आप समझ सकते हैं। तुम रिया से खाना बनवाते हो, you make Riya cook food. यहाँ पर एक ही चीज पता चल रहा है, जब कोई काम करवाना हो तो आप Make का यूज कीजिए, लेकिन यहाँ पर जो अधिक फोकस किया जाता है वो उस पर किया जाता है जिससे काम करवाया जा रहा है। जैसे यहाँ पर क्या काम करवाया जा रहा है, अमन से। यहाँ पर अमन पर अधिक एम्फेसाइज किया जाता है, यहाँ पर अमन काम कर रहा है। इस पर से आप यहाँ पर समझ सकते हैं और आने वाले स्लाइड में आप सारी चीजें समझ पाएंगे कि Make और Get किस चीज को लेकर डिफरेंट है। इसी बार से रोहित उसे इंतजार करवाता है, रोहित मेक्स हिम वेट। यहाँ पर समझेगा कि मेक्स के बाद ऑब्जेक्ट आ गया, प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस, इसके बाद जो आपका वेट है ये आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा हुआ है। मैंने उससे अंग्रेजी बोलवाया, ये सेंटेंस आपका पास्ट में कैसे होगा, I made, Make का सेकंड फॉर्म मेड, हिम आपका हो गया ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव केस हो गया प्रोनाउन का। अब यहाँ पर स्पीक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इंग्लिश ऑब्जेक्ट है। I made him speak English, मैंने उससे अंग्रेजी बोलवाया। यहाँ पर जो स्ट्रेस देता है that means की एम्फेसाइज करता है, वो क्या चाहता है, ऑब्जेक्ट पर जो काम करता है। जैसे अंग्रेजी बोलने का काम कौन किया, उसने किया ना, उससे बुलवाया ना, तो उसने काम किया। यहाँ पर हिम पर अधिक फोकस किया जाता है। इसी बार से मैं तुमसे काम करवाऊंगा, I will make you work, I will make you work, इस पर से आप समझ सकते हैं। यहाँ पर जो आपका Make और मेक्स और मेड है ये आपके टेंस के अनुसार, अनुसार बदलते जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी बार से आगे जो आप समझेंगे Causative Verb Get, ये क्या करता है। अब इसका भी मतलब होता है कि काम करवाना, दोनों का मतलब एक ही होता है, काम करवाना। तो किस चीज को लेकर दोनों आपस में डिफरेंस करते हैं, मतलब कि अंतर दोनों में क्या है, क्या चीज को लेकर है, तो वो समझते हैं। पहले तो समझिए इसका क्या फॉर्मूला है। फॉर्मूला यहाँ पर यह है कि आपका सब्जेक्ट लगेगा, फिर आपका Get लगेगा प्लुरल सब्जेक्ट के लिए, गेट्स लगेगा सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए, और गोट लगेगा आपके पास्ट टेंस में। इस पर से आप समझेंगे। लेकिन यहाँ पर समझिएगा होता क्या है कि सब्जेक्ट Get, गेट्स या गोट लिखने के बाद आप ऑब्जेक्ट लाते हैं, और यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट लिखा जाता है ये किसी पर्सन का नाम नहीं होता।
यहाँ पर किसी पर्सन का नाम नहीं लिखा जाता, बल्कि कोई चीजों का नाम लिखा जाता है, जो आप एग्जाम्पल से समझ पाएंगे। और वो चीजें जो होगा उसमें क्या काम करवाया जाएगा उससे आप जो वर्ब लिखेंगे वो थर्ड फॉर्म में लिखेंगे। मतलब इससे पहले आपने सीखा Make में, Make में फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाता है और इसमें थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। दोनों का फॉर्मूला काफी डिफरेंट है, इसमें आपका कुछ सिमिलर है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट भी है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट कोई आपका थिंग होगा और यहाँ पर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म होगा। अधिकतर केसेस में इसी प्रकार से देखा जाता है, आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। ऐसे मैं कार चलवाता हूँ, तो मैं कार चलवाता हूँ, अब यहाँ पर समझ सकते हैं कि यहाँ पर डूअर नहीं है कि कार चलाने का जो काम है वो किसने कर रहा है, कौन कर रहा है कार चलाने का काम, यहाँ पर उससे लिखा ही नहीं जाता, बल्कि फोकस जो किया जाता है वो उस पर किया जाता है कि ऑब्जेक्ट उसका क्या है, काम हो रहा है, ऑब्जेक्ट क्या है, किसके द्वारा किया जा रहा है, उससे मैटर नहीं करता है। यहाँ पर Get बताता है कि हमको वो बताओ कि काम कौन सा हो रहा है, कार चलाने का हो रहा है तो हमें फोकस जो देना है वो कार पर देना है, मतलब किसी ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट पर देना है, वो कोई चीज नहीं होगा। जैसे कि कार आपका क्या है, थिंग में आ जाएगा आपका, जैसे I Get present में तो आपका Get लगेगा, I Get the car. अब यहाँ पर कार चलाना के लिए होता है ड्राइव, और ड्राइव का थर्ड फॉर्म हो जाएगा driven, I Get the car driven. Aman ने बाल कटवाया, तो सेंटेंस कैसे लिखेगा, अमन गोट, पास्ट में तो Get का second form got, the hair cut, ये कट जो है आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म में। यहाँ पर जो अधिक एम्फेसाइज किया जा रहा है किस पर, तो यहाँ पर हेयर पर किया जा रहा है और यहाँ पर फोकस हेयर पर ही किया जा रहा है। यहाँ पर आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर सेंटेंस में डूअर नहीं होता है और Make में आपका डूअर होता है कि काम जिससे आप करवा रहे हैं वो उससे लिखना ही होगा, और Get में उसको हाइड किया जाता है। आप समझ पा रहे हैं, और हाइड करके यहाँ पर उस पर फोकस दिया जा रहा है जो काम हो रहा है। काम क्या हो रहा है, बाल कटवाने का, तो काटा कौन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमको ये चाहिए कि काम किया क्या, क्या क्या काम, बाल काटने का तो बाल से हमको मतलब है, कार चलाने का काम किया तो कार से हमको मतलब है, ये होता है। इस बार से उसने किताब खरीदवाया तो सेंटेंस होगा he got the book bought. यहाँ पर देखिए बॉट जो है आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है और बुक यहाँ पर जो है आपका ऑब्जेक्ट है और इसी पर एम्फेसाइज किया जा रहा है। मैं तुम्हें मरवा दूंगा, तो सेंटेंस होगा I will Get you killed, I will Get you killed. यहाँ पर जो फोकस किया जा रहा है किस पर, यू पर। मारेगा कौन, I don't know, but I know you जो होगा इस काम का असर झेलेगा, मतलब मरेगा कौन, यू मरेगा अगर मैं मरवाता हूं, इस पर से आप समझ सकते हैं। रवि तुम्हारा काम करवा देगा, सेंटेंस होगा Ravi will Get your work done. यहाँ पर देखिए Ravi will Get your work, अब काम करवा तो देगा लेकिन करेगा कौन पता नहीं, लेकिन काम जो होगा उससे मेंशन करते हैं। इस बार से वे लोग पंखा ठीक करवा देगा, मतलब कि they will Get the fan repaired. ठीक कराना मतलब क्या, रिपेयर कर देना। इस पर से समझ सकते हैं कि they will Get the fan repaired.
इसी बार से मैं अपना काम करवा रहा हूँ, I am getting my work done, ये आपका टेंस के अनुसार बदल जाएगा और ये जो थर्ड फॉर्म है ये एट एनी कॉस्ट आपका वर्ब के थर्ड फॉर्म में ही रहेगा और यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा Get के तुरंत बाद। इस बार से रिया अंग्रेजी बुलवा रही है, Riya is getting English spoken, Riya is getting English spoken, इस पर से समझ सकते हैं। मेरा भाई मैदान साफ करवा रहे हैं, तो सेंटेंस होगा my brother is getting the field cleaned. यहाँ पर क्लीन्ड आप यहाँ पर बोल सकते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म में और यहाँ पर फोकस किया जा रहा है फील्ड पर। तो I hope कि आप समझ पा रहे हैं। मैं क्रिकेट खिलवा चुका हूँ, I have got the cricket या फिर क्रिकेट प्लेड। प्लेड यहाँ पर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है। यहाँ पर आपने डिफरेंस जो देखा वो क्या देखा, पहला तो ये कि Make जो बताता है कि इस जो डूअर है वो बताता है, लेकिन Get क्या करता है, Get वो डूअर नहीं बताता बल्कि डूअर जो काम करता है उस चीजों को दिखाता है, मतलब उस पर फोकस करता है कि डूअर क्या करता है। मैं कार चलवाता हूँ, चलवाता कौन है, मैं चलाता कौन है पता नहीं, लेकिन डूअर जो काम कर रहा है उस पर दिखाई दे रहा है, उस पर फोकस किया जा रहा है। ये आपका डिफरेंट है और आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो आपका स्ट्रक्चर था Get का और Make का, ये भी आपका डिफरेंस करता है दोनों को। बात आपका एक ही है कि Get और Make दोनों का हम एक ही करता है, बट डिफरेंस, डिफरेंस जो है आपका ये है कि आपका Get फॉर्मूला अलग है, Make का फॉर्मूला अलग है और Make डूअर दिखाता है, Get डूअर नहीं दिखाता है। So guys, thanks for watching.